Hello friends, welcome back my YouTube channel. तो दिवाली आ गई है और इस दिए को डेकोरेट ना करें ऐसा तो हो नहीं सकता है। तो आज मैंने घर के ही कुछ सामान से दिए को बहुत अच्छे तरीके से पेंट करके सजा लिया है, जैसा कि आप देख पा रही हैं। और ये मैंने घर पे बहुत ही खुशबूदार सा दीप बनाया है। आज मैं आपके सामने इसी का वीडियो शेयर करने वाली हूँ। तो घर पे आपके छोटे छोटे बच्चे हैं तो आप उसे भी इस वीडियो को दिखाइए और इस तरीके से बनवाइए। तो ये कुछ मेरे पास दिए रखे हैं छोटे से प्यारे से, तो इसे मैं आज आपको पेंट करूँगी। तो अगर आपके पास पेंट नहीं है तो इस तरीके से आपके पास बहुत सारे नेल पेंट होते हैं जो वेस्ट हो जाते हैं, जिसे आप यूज नहीं करती हैं, तो इसे हमें इस दिए को पेंट करेंगे। तो आज हम इस दिए को आराम से नेल पेंट से पेंट करने वाले हैं। और इस तरीके से आपके पास बहुत सारे कलरफुल नेल पेंट हैं तो आप उससे इस तरीके से जो यूज नहीं है उस वाले नेल पेंट से हमें इस तरीके से दिए को पेंट कर लेना है। इसमें बच्चे को भी शामिल करिए, बहुत ही अच्छा लगेगा उसे भी और उसका भी हॉलीडे अच्छे से निकल जाएगा। तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स, जो भी आपके पास नेल पेंट है उससे डेकोरेट, इसे सॉरी पेंट करना है। इसमें मैं इसे पेंट कर लेती हूँ। तो देखिए इसे अच्छे तरीके से पेंट कर लेना है और कुछ टाइम के लिए छोड़ देना है। तो ये आराम से जो है ना सूख जाते हैं, बहुत जल्दी सूख जाते हैं। उसके बाद फिर आप अपने मनपसंद के कलर लें और इसमें डॉट डॉट सा या फिर बहुत तरीके से फ्लावर होते हैं उस तरीके से आप इसे बनाइए और इसे सजाइए। बहुत ही आसान तरीके से ये दिया जो है सज करके तैयार हो जाएँगे। मार्केट में भी आप जो भी ख़रीदने जाएँगी तो इसी तरीके से सजाए हुए दिए रहते हैं, आप इसे घर पे ही सजा सकती हैं। तो ये कुछ इस तरीके से सजा लेना है। इसके बाद हमें इसमें कैसे फिल करना है, इसमें हमें खुशबूदार सा कैसे बनाना है घी के, तो वो मैं आपको बता देती हूँ। तो इस तरीके से हमें करके और इसे भी कुछ टाइम तक सूखने के लिए रख देना है। फिर हमें क्या करना है, ये हम पर बढ़ती है, इसे लेना है रुई के, और ये फिर हम एक कैंडल ले लेंगे, साथ ही घी चाहिए होगा और थोड़े से कपूर और यहाँ पे रुई की बाती और ये है कैंडल जो हमारे घरों में अवेलेबल होते हैं, उसे हमें तोड़ लेना है इसे इस तरीके से। और फिर क्या करेंगे, एक छोटा सा बाउल या कटोरी जो भी है आप गैस के ऊपर रखें और इसमें हमें पहले तो क्या करना है, घी डालना है, ठीक है। अब इसमें आपको स्पून की हेल्प से घी रख लेना है। देखिए ये जब हल्का सा मेल्ट होने लगे तो इसमें ही आपको कैंडल डाल देना है।
देखिए, इसमें हमें टुकड़े करके कैंडल दे देना है। कैंडल जो होता है घी को थोड़ा सख्त बना लेता है और साथ ही कपूर को ऐड करना है। यहाँ पे हमें तीनों चीज़ को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। हल्का सा इसमें गर्म होते जाएगा तो तीनों चीज़ जो है मेल्ट होके एक साथ जो है मिक्स हो जाएगा। कपूर जो है आप सभी को पता है बहुत ही अच्छी खुशबू देता है। तो इस तरीके से आप इसमें घी, कपूर और कैंडल तीनों की हेल्प से हमें बहुत ही खूबसूरत सा दिया बनाएँगे, बाती तैयार करेंगे। फिर हमें गैस को कर देना है बंद। ये खुद ब खुद घी जो गर्म है ये खुद ब खुद मेल्ट हो जाएगा। तो थोड़ा सा टाइम हमें वेट करना है क्योंकि काफ़ी गर्म है, तो आपको थोड़ा सा टाइम वेट करना है। उसके बाद फिर हमें इस तरीके से रुई को जो है लेना है और हमें इसे थोड़ा सा फैला लेना है। उसके बाद फिर हमें दिए में इस तरीके से रख देना है बीच में, तो ये अच्छे से सेट हो जाएगा। इसमें कुछ भी हमने एक्स्ट्रा नहीं रखा है, गोंद वगैरह कुछ नहीं लगाया है। देखिए आपको जो आप खरीद के लाते हैं उसको ही हल्का सा फैलाना है। फिर अच्छे से स्पून की हेल्प से इसे थोड़ा थोड़ा सा अब्जॉर्ब कर लेना है। देखिए इसमें डालते जाना है इस तरीके से। ऊपर बाती से आप स्टार्ट करें लगाना तो फिर उसको जलाने में आपको बहुत ही हेल्प होगी। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से लेना है और थोड़ा थोड़ा सा चम्मच की हेल्प से हमें पहले देना है, फिर उसके बाद फिर हमें पूरा फिल कर देना है, पूरा भर देना है। देखिए तो ये जो है कैंडल जो है इसे जमाने में हेल्प करेगी और घी जो है उसे दिए को जलाने में हेल्प करेगी और कपूर जो है वो आपके घर को खुशबूदार बनाने में हेल्प करेगी। तो ये हो गए हमारे पास दिए तैयार। आप इसे दिवाली में जलाइए, बने बनाए हैं तो आपको बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप इसे आराम से जहाँ पे भी जलाना है, भगवान के पास या फिर चौखट में कहीं पे भी जलाना है तो आप इसे डायरेक्ट जला लीजिए। इसको आपको बार बार आपको फिल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मुझे उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो प्लस आपको हेल्पफुल लगे होंगे। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस दिवाली में आप इस वीडियो को शेयर करिए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप सभी को हैप्पी दिवाली। Thank you.